नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel divya astro में और मैं हूं आप सभी के बीच दिव्या। निर्जला एकादशी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। सभी एकादशियों में सबसे श्रेष्ठ एकादशी निर्जला एकादशी है। यदि आप अन्य कोई एकादशी वर्ष भर में करते हो चाहे ना करते हो कोई बात नहीं, लेकिन आपको निर्जला एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। और जो भी जातक निर्जला एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें निर्जला एकादशी की vrat katha का श्रवण अवश्य करना चाहिए। तो आइए अब हम सब मिलकर Nirjala ekadashi ki vrat katha का श्रवण करते हैं। भीमसेन व्यास जी से कहने लगे कि हे पितामह, मुझे भ्राता युधिष्ठिर, माता कुंती, द्रौपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव आदि सभी एकादशी का व्रत करने को कहते रहते हैं, परंतु महाराज मैं उनसे एक ही बात कहता हूँ कि भाई मैं भगवान की शक्ति, पूजा आदि सब कुछ कर सकता हूँ, आप कहें तो वो दान भी दे सकता हूँ, परंतु मैं भूखा नहीं रह सकता, मैं भोजन के बिना नहीं रह सकता। यह बात सुनकर व्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन, अगर तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो, यदि तुम्हें नरक और स्वर्ग में भेद अच्छी तरह से पता है तो प्रति मास की दोनों एकादशियों को अन्न मत खाया करो। भीम कहने लगे कि हे पितामह, मैं तो आपसे पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भूखा नहीं रह सकता, मैं भूख सहन नहीं कर सकता। यदि वर्ष भर में कोई एक ही व्रत हो तो वह व्रत मैं रख सकता हूँ, क्योंकि मेरे पेट में तो व्रत नाम वाली एक अग्नि है, तो मैं भोजन के बिना तो रह ही नहीं सकता। भोजन करने से ही वह व्रत नाम वाली अग्नि शांत रहती है, इसलिए पूरा उपवास तो क्या, मैं एक समय भी बिना भोजन किए नहीं रह सकता। मेरे लिए ऐसा करना बहुत ही कठिन कार्य है। अतः आप मुझे कोई ऐसा व्रत बताइए जो वर्ष में केवल एक बार ही करना पड़े और मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो जाए। यह सुनकर श्री व्यास जी कहने लगे कि हे पुत्र, बड़े बड़े ऋषियों ने बहुत शास्त्र आदि बनाए जिनसे बिना धन के थोड़े परिश्रम से ही स्वर्ग की प्राप्ति हो सकती है। इसी प्रकार शास्त्रों में दोनों पक्षों की एकादशी का व्रत मुक्ति के लिए रखा जाता है। व्यास जी के वचन सुनकर भीमसेन नरक में जाने के नाम से भयभीत हो गए और कांप कर कहने लगे, तो अब मैं क्या करूं? मास में दो व्रत तो मैं कर नहीं सकता, हाँ वर्ष में एक व्रत करने का प्रयत्न अवश्य कर सकता हूँ। अतः वर्ष में एक दिन व्रत करने से यदि मुझे मुक्ति मिल जाए तो ऐसा कोई व्रत बताइए।
यह बात सुनकर फिर से व्यास जी कहने लगे कि वृषभ और मिथुन की संक्रांति के बीच ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की जो एकादशी आती है उसका नाम निर्जला है। तुम उस एकादशी का व्रत करो। इस एकादशी के व्रत में स्नान और आचमन के सिवा जल वर्जित है। आचमन में छह मासे से अधिक जल नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह मद्यपान के सदृश हो जाता है। इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि भोजन करने से व्रत नष्ट हो जाता है। यदि एकादशी को सूर्योदय से लेकर द्वादशी के सूर्योदय तक जल ग्रहण ना करे तो उसे सारी एकादशी के व्रत का फल प्राप्त होता है। द्वादशी को सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि करके ब्राह्मणों का दान आदि देना चाहिए। उसके बाद भूखे और सतपात ब्राह्मण को भोजन कराकर फिर आप भोजन कर लें। इसका फल पूरे एक वर्ष की संपूर्ण एकादशियों के बराबर होता है। व्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन, यह मुझको स्वयं भगवान ने बताया है। इस एकादशी का पुण्य समस्त तीर्थों और दानों से अधिक है। केवल एक दिन मनुष्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य Nirjala ekadashi का व्रत करते हैं उनकी मृत्यु के समय यमदूत उनको आकर घेरते नहीं हैं, वरन भगवान के पार्षद आकर उन्हें पुष्पक विमान में बैठाकर स्वर्ग को ले जाते हैं। अतः संसार में सबसे श्रेष्ठ Nirjala ekadashi का व्रत है, इसलिए यत्न के साथ इस व्रत को करना चाहिए। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करते रहना चाहिए और हो सके तो गौदान करना चाहिए। इस प्रकार व्यास जी की आज्ञा अनुसार भीमसेन ने इस व्रत को किया। इसीलिए इस एकादशी को भीमसेनी या पांडव एकादशी भी कहते हैं। निर्जला व्रत करने से पूर्व भगवान से आप प्रार्थना अवश्य करें कि हे भगवान, आज मैं निर्जला व्रत करता हूँ और दूसरे दिन भोजन करूँगा। मैं इस व्रत को श्रद्धापूर्वक करूँगा, अतः आपकी कृपा से मेरे सब पाप नष्ट हो जाए और मुझे मुक्ति मिले। इस दिन जल से भरा हुआ एक घड़ा वस्त्र से ढककर स्वर्ण सहित दान अवश्य करना चाहिए। जो मनुष्य इस व्रत को करते हैं उनको करोड़ पल सोने के दान का फल मिलता है और जो इस दिन यज्ञ आदि करते हैं उनके फल का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता। इस एकादशी के व्रत से मनुष्य विष्णु लोक को प्राप्त होता है। जो मनुष्य इस दिन अन्न खाते हैं वे चांडाल के समान होते हैं, वे अंत में नरक में जाते हैं। जिसने Nirjala ekadashi का व्रत किया है वह चाहे ब्रह्म हत्यारा हो, मद्यपान करता हो, चोरी की हो या गुरु के साथ द्वेष किया हो, मगर इस व्रत के प्रभाव से वह स्वर्ग को जाता है।
तो हे कुंती पुत्र, जो पुरुष या स्त्री श्रद्धापूर्वक इस व्रत को करते हैं उन्हें यह सभी कर्म करने चाहिए। प्रथम तो भगवान का पूजन, फिर गोदान, ब्राह्मणों को मिष्ठान व दक्षिणा देनी चाहिए। जल से भरे कलश का दान अवश्य करना चाहिए। निर्जला के दिन अन्न, वस्त्र और जूती आदि का भी दान करना चाहिए। जो मनुष्य भक्तिपूर्वक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उन्हें निश्चय ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। तो यदि आज आप सभी को मेरी ये vrat katha पसंद आई हो और यदि आपने भी Nirjala ekadashi का व्रत किया है और आपने इस कथा का श्रवण किया है तो कमेंट बॉक्स में एक बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जयकारा लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। यह जयकारा मेरे मन को खुशी देगा और शायद आपके मन को भी एक असीम खुशी की प्राप्ति होगी। तो यदि आज आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके लौटे। साथ ही साथ आपको मैं यह भी कहना चाहूँगी कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें। हो सकता है कि आपको आपके कई प्रश्नों के जवाब वहाँ मिल सकते हैं या फिर जिस तरह के वीडियोस आप देखना चाहते हैं वह भी आपको वहाँ पर मिल जाए। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। धन्यवाद। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।